तो किसान सातियों मेरा फ़र्ष्ट विलोग है ये मैं इस खेट पर घूमने आया था मैं भी एक पूर फैमली से हूँ और किसानों की साहता के लिए ही कुछ न कुछ करता रहता हूँ अगर मेरा विलोग पसंद आए तो एक बार लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें मैं जंगल में जाकर अपना फ़र्ष्ट विलोग बनाया है देखिए किस पिरकार किसान की फैमली किस पिरकार अपना जीवन यापन करती है देखिए ये ग्याउं की सिचाई कर रहे हैं एक आकार गाम में छुपकर मैं अपने बिलोग बना रहा हूं तो किसान सातियों और देखने वालों सभी मेरी साहता करें ताकि मेरा भी चैनल मोनेटाईज हो जाए तो आप से मैं अनुरोध कर रहा हूं तो देखिए देखिए ये इस पिरकार ग्याउं की सिचाई हो रही है त चैनल तो दिविन पिरकार के विलोग तो आप बहुत जल्डी पसंद करते है लेकिन एक प्वरवेक्ति के पसंद नहीं करते विलोग पसंदे पक्रती के बिलोग कासा लगा अगरम इसी की कहा है बिलोग बनाऊं तो किया आप पसंद मर्लेरज पर劈स करता है अपनी फसल उ ग्याओं की फसल इस बार लग रहा है ग्याओं का मोसम के लिए मोसम काफी अच्छा है तो किसान साथियो इस वीडियो को देखें और वीडियो को इतना सेयर की दिये कि इस गरीब किसान की मेहनत बसूल हो जाए मैंना दिखाया था पिछली वीडियो में भी उधर इनका इंजन चलता है अब आज भी आ रही होगी तो यह अपनी फैमिली के लिए काफी पेनत कर रहे हैं और फसल अच्छी हुआ रहे हैं गन्ना भी फसल है इनकी और धान की फसल मैंते की भी करते हैं यह देखिए इनका उसी चरफ गन्ना भी है और मेरा गाफ मेरा गाफ इधर है देखिए किसान बाइयों यह हमारा गाफ है यह गाफ चमक रहा है काफी अच्छा गाफ है औंग की बरावर में आम की फसल भी है जिस पर अब मोहर आने वाला है अभी मोल नहीं आया है तो इस पर छीड़का वोगा-दबा का उसके बाद इस पर आम की फसल का आरण लेते हैं हम लोग गाम में इस बाग में आ जाते हैं बां में आपको कि मैं कहां पर आता हूं गर्मियों में टाइम बिताने के लिए तो इस बाग में मैं अनंद लेता हूं कम से कम तीन से चार पाच घंटे यहीं पर सोता हूं इस बाग में एक चरपाई डाल दी जाती है गर्मियों में तो काफी अनंद आता है तो देहिए इस किसान तो किसान से संपनी वीडियो बना रहा हूं इसलिए मैं बता नहीं डवाई दालनी है यह विलोग मेरा अच्छा लगे तो आप एक बार चैनल को सस्क्राइब कर दें आपकी बहुत ही महरवानी होगी किसान साथियों देखिए ये किस पिरकार अपनी मेहनत करकर फसल को उगाते हैं